दोस्तों, आज हम आपको दुनिया के कुछ रहस्यमाई जहाजों के बारे में बताने जा रहे हैं। ये ऐसे जहाज हैं जो अचानक से समुद्र में गायब हो गए और फिर कुछ समय बाद वापस भी देखे गए। और इसी लिए हम इन्हें रहस्यमाई जहाज कह रहे हैं। तो चलिये दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले बात करते हैं दज्जेनी जहाज की। दज्जेनी इतिहास का मशूर रहस्यमाई जहाज है। ये जहाज साल 1822 में अपनी रहस्य मई यात्रा पर निकला था बताया जाता है कि ये जहाज एक साल बाद यानि 1823 में अपने चालक सहित सभी यात्रियों के साथ अंटार्टिका में कहीं खो गया था उसके लगभग 17 साल बाद इस जहाज को वेल मचली का शिकार करने वाले हूक नाम के एक जहाज ने ढूंडा था हैरानी की बाद तो ये है कि जैनी जहाज का पूरा दल चालक सहित बर्फ में जमा हुआ था बहुत जादा बर्फ के कारण इनकी बॉड़ी पूरी तरह से जमी हुई थी और इस जहाज का कप्तान कुरसी पर ऐसे ही जमा हुआ मिला और टेबल पर चालक की लॉग बुक यानी की कारे पंजी रखी हुई थी इस किताब में आकरी एंट्री चार मई 1823 की हुई थी इसमें आकरी बार ये लिखा हुआ था कि 71 दिन से उन्होंने कुछ भी नहीं खाया है और इस जहाज पर मेरे सिवा कोई नहीं बचा है बहुत से लोग इस कहानी को अफवाह मानते हैं लेकिन सच क्या है ये कोई नहीं जानता कि इस कहानी में कितनी सच्चाई है और कितना जूट अब बात करते हैं दी M.B. जोईता जहाज की साल 1955 में M.B. जोईता नाम का जहाज जो की एक मचली पकड़ने वाला जहाज था वो समुआ के प्रशांत महा सागर से दो दिन के सफर पर निकला था इस जहाज पर 25 लोग समार थे आपको बता दें कि जब से ये जहाज सफर पर निकला था तब से ये जहाज वापस नहीं आया लेकिन चमतकार की बात ये है कि एक महीने बाद ही ये जहाज किसी समुद्र में आधा डूबा हुआ पाया गया इस जहाज पर जितने भी लोग थे वो गायब हो चुके थे उनका कोई अता पता नहीं था इसलिए पुलिस ने इसकी जाच शुरू कर दी जब पुलिस ने इसकी अच्छे से जाच की तो उन्होंने पाया कि इस जहाज पर से काफी सारी चीजें गायब हो गई थी जैसे कि खाना, जहाज के जरूरी उपकरन, चिकित्सा से रिलेटट जो भी सामान था वो सब का सब गायब हो चुका था इसके अलावा जहाज के टैंक पर कुछ पट्टियां भी पाई गई थी जो पूरी तरह से खून से सनी हुई थी पुलिस के अधिकारियों ने इस जहाज की बहुत अच्छे से जांच की लेकिन पुलिस को कोई भी सुभूत नहीं मिला बहुत ढूनने के बाद भी लोगों का कुछ पता नहीं चल पाया इस हादसे को लेकर लोगों ने बहुत से अनुमान लगाने शुरू कर दिये पर कोई नहीं जान था कि इस जहाज पर सबार उन 25 लोगों के साथ क्या हुआ और वो कहां चले गए मेरी सेलेस्ट जहाज ये जहाज इतिहास में और जहाजों की अपेक्षा काफी रहस्यमय है सन 1872 में ये जहाज अपने सफर के दौरान सेंट मारिया आईलेंड के पास से गुजरते वक्त कहीं गायब हो गया था ये एक हमेरी की जहाज था इसके बाद से ही इस जहाज की कोई खेर खबर नहीं थी कुछ समय बाद 4 दिसंबर 1872 को ये जहाज एक आईलेंड से खोच लिया गया जब इस जहाज को खोजा गया तब इस जहाज पर कोई भी व्यक्ति नहीं था ये जहाज पूरी तरह से खाली था जहाज में पाई गई एंट्री बुक में आखरी एंट्री दस दिन पहले यानी 7 नवंबर की थी जहाज से सब चीज़ें जैसे कि लाइट, बोर्ट्स वगेरा सब अपनी अपनी जगेह पर थे और जाज करने के बाद पता चला कि इस जहाज पर किसी भी तरह की कोई दुरघटना नहीं हुई थी क्योंकि इस पर किसी भी तरह के कोई निशान नहीं मिले थे बताया जाता है कि इस जहाज में जितनी भी चीज़ें थी वो सब अपनी अपनी जगह पर सुरक्षित थी कोई भी चीज इधर से उधर नहीं हुई थी यहां तक कि डिनर टेबल पर खाना परोसने के लिए रेडी था दुर्भाग्य की बात तो यह है कि इस जहाज पर जो भी दुर घटनाएं हुई उसका कोई सुराग नहीं मिल पाया और ये रहस्य में घटनाएं आज भी रहस्य ही बनी हुई है अब बात करते हैं गोस्ट शिप की आखिर ऐसा क्या हुआ होगा जिसकी बजह से शिप में बैठे सभी लोगों की अचानक से मौथ हो गई 1947 की ये घटना आज भी रहस्य बनी हुई है 1947 में यानि World War के ठीक दो साल पाद इंडोनीजिया के समुद्र में शिप को कॉल आती है इस कॉल में ये मैसेज दिया गया था कि शिप में जितने भी लोग थे उनकी मौथ हो चुकी है जिनकी बाडी, बोट और ब्रिज पर पड़ी हुई मिली है इस मैसेज के लास्ट में उस व्यक्ति ने कहा था कि इस शिप के क्रू मिम्बर्स की भी मौथ हो चुकी है और आखिर में सिर्फ मैं ही बचा हूँ जिस शिप ने सबसे पहले स्कॉल का जवाब दिया उसका नाम था सिल्वर स्टार यह जहाज अमेरिका का था जब सिल्वर स्टार के लोग उस शिप पर गए तब उन्होंने देखा कि शिप पर सभी लोग मरे पड़े थे अभी सिल्वर स्टार शिप इसे देखी रहा था कि अचानक उस सिल्वर स्टार शिप में भी आग लग गई और वो पूरा का पूरा जल कर पानी में डूब गया चोंकाने वाली बात तो यह थी कि इस जहाज का नाम किसी ने भी नहीं सुना था इस जहाज का नाम कहीं पर भी रजिस्टर्ड नहीं था ये जहाज कहां जा रहा था और इसमें कितने लोग सवार थे इसकी जानकारी भी किसी को नहीं थी कुछ लोगों का मानना था कि ये शिप स्मगलर्स का था जो इसमें काफी खतरनाक क्यामिकल्स भर कर ले जा रहे थे इस शिप पर जितने भी लोग थे उनका फेस उपर आसमान की तरफ था इसका मतलब यही है कि वो लोग बहुत जादा डरे हुए थे लेकिन उन सब को किसका डर था और आखिर में ऐसा क्या हुआ कि पूरा का पूरा जहाज ही पानी में ढूब गया जिससे सभी लोगों की मौत हो गई यह घटना आज भी रहस्य मई बनी हुई है ऐसा रहस्य जिसे आज तक सुलजाया नहीं जा सका है बर्मूडा ट्राइंगल बर्मूडा ट्राइंगल में 16 मई 2015 में क्यूबा के कोस्ट गार्ड ने बताया कि उन्हें एक जगह पानी का जहाज लावारिस मिला है लेकिन जहाज में किसी भी ग्रूप मेंबर से कोई भी संपर्क नहीं हो पाया इसके बाद क्यूबा अधॉरिटी ने पेट्रोलिंग बोट को तुरंत उस अंजान जहाज के पास भेजा जब ये पेट्रोलिंग बोट वहां पहुँची तो जहाज का नजारा देखकर सभी भोचके रह गए क्योंकि इस जहाज पर न तो कोई जिन्दा इंसान मिला ना ही कोई मुर्दा जहाज पर लगी नेम प्लेट्स और फ्लेक्सी ये इशारा करती हैं कि ये बर्मूडा ट्राइंगल से खायब हुआ जहाज है अमेरिका के वैग्यानिकों ने दावा किया है कि बर्मूडा ट्राइंगल पर हाथसों के लिए जिम्मेदार है 273 किलो मीटर की रफ़तार से हवा का चलना इस नए तरीके के तूफान को इयर भोक कहा जाता है यहाँ पर हवाएं 273 किलो मीटर की रफ़तार से चलती है इस हवा के दबाव से विनाशकारी शक्ती उत्पन्न हो जाती है यह लहरें 45 फिट उपर तक उड़ जाती है जिसकी वजह से कोई भी जहाज आराम से इस भायानक तूफान का शिकार हो जाता है इस तूफान की वजह से ही नजाने कितने जहाज डूब जाते हैं और कुछ जहाजों का तो आज तक पता नहीं चल पाया है दोस्तों उमीद है आपको हमारी आज की ये विडियो बहुत ग्यानवर्धक और रोचक लगी होगी दोस्तों अगर इस विडियो को देखने के बाद आपके दिमाग में कोई सवाल है या कोई कॉमेंट है तो उसको जरूर कॉमेंट बॉक्स में लिख कर हमें बताएं आपने हमारा पूरा विडियो देखा उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद